हेलो डियर, तो आप लोगों को welcome करता हूँ यहाँ पे जितने भी हमारे थर्ड ईयर के डियर स्टूडेंट हैं। तो आपको पता है कि हम दोनों सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी है शॉर्ट लॉन्ग दे चुके हैं आप लोगों को। उम्मीद करता हूँ कि आप वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तैयारी कर रहे होंगे। आज हम लोग जो है Midwifery and Gynaecology का मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पिछले 8 से 10 सालों में जितने भी टाइप्स के Objectives पूछे गए हैं, इस एक वीडियो में सभी Objectives questions को आज हम लोग देखेंगे, समझेंगे। चाहे वो आपके ट्रू फॉल्स हो, चाहे वो फिलअप हो, चाहे मैचिंग हो, चाहे वो आपके फुल फॉर्म हो, किसी भी टाइप के Objectives टाइप क्वेश्चन पूछा गया हो पिछले 8 से 10 साल में, यह वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। ठीक है, यह वीडियो अकेला जो है 8 से 10 नंबर आपको देगा, समझ गए। यह वीडियो अकेला जो है आपको 8 से 10 नंबर देने का क्षमता रखता है। तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए। चलिए करते हैं शुरू। पहला प्रश्न है, कहता है प्रत्येक के पांच पांच कारण लिखिए। अब देखिए, जैसे Midwifery Gynaecology है, 5 दे देगा बीमारी, 5 दे देगा कंडीशन, कहेगा कि इसके कारण बताए, या दे देगा कहेगा लक्षण बताए। तो हमसे अभी कारण पूछा है, तो पहला कारण है कारण सिजेरियन सेक्शन, सीएस जो होता है सिजेरियन सेक्शन, यह क्या कारण होता है होने का। तो पहला है पेल्विक ट्यूमर, पेल्विक में ट्यूमर होने से सिजेरियन सेक्शन होता है जब डिलीवरी में समस्या आता है तो। प्रीवियस सिजेरियन सेक्शन, अगर पहले कोई बच्चा हो रखा है सिजेरियन सेक्शन से, तो जो आगे भी बच्चा होता है वह सिजेरियन सेक्शन होने की संभावना होता है, तो पहले सिजेरियन सेक्शन होना ये भी कारण होता है। Central placenta previa, placenta previa अगर किसी में हो जाता है, मतलब बच्चा जब जन्म लेता है तो उसको सबसे पहले जो है आगे जो है उसका प्लेसेंटा ही आ जाता है, तो इस कारण से जो है उसको सिजेरियन करना पड़ता है। ठीक है, आगे है अत्यधिक संकुचित श्रोणी, अगर बहुत ज़्यादा पेल्विस में कंट्रैक्टेड है, आपस में पे दोनों तरफ के पेल्विस जो है, ए, ए, झुका हुआ है, संकुचन है, तो ये कंडीशन में हो सकता है सिजेरियन सेक्शन। और फिर या तो बच्चे का माल प्रेजेंटेशन भी कारण बनता है सिजेरियन सेक्शन का कुप्रस्तुति होना। ठीक है, तो ये सब कारण बता दिए। दूसरा है फीटल डिस्ट्रेस। फीटल डिस्ट्रेस का मतलब होता है कि जो भ्रूण जो गर्भ में पल रहा बच्चा है उससे संबंधित कुछ समस्या जो है होता है। तो वह किन किन कारणों से फीटल डिस्ट्रेस होता है, बच्चे में समस्या होता है, भ्रूण का समस्या होता है। पहला एनीमिया, पहला कारण एनीमिया होने से फीटल डिस्ट्रेस हो सकता है। फीटल डिस्ट्रेस का मतलब होता है कि गर्भस्थ शिशु के समस्या। ठीक है, उसके बाद है I G R U, I U G R, मतलब यूट्रस में बच्चे का जो ग्रोथ है वह कम है या अवरोध है, तो यह कारण से बच्चे का फीटल डिस्ट्रेस हो सकता है। पोस्ट टर्म प्रेगनेंसी, बहुत समय के बाद जो है आपके बच्चे का गर्भधारण कोई की हो महिला, तो इस कारण भी फीटल डिस्ट्रेस हो सकता है, मतलब ज़्यादा एज में महिला जो है प्रेगनेंसी है तो वो भी कारण बनता है। ओलिगोहाइड्रामेनियाज, मतलब जो हाइड्रा जो तरल होता है, हाइड्रा जो आपके, अ, यूट्रस बच्चे के चारों साइड से जो घेरा हुआ एमनियोटिक फ्लूइड जो तरल होता है उसका मात्रा कम होगा तो बच्चे को प्रॉब्लम होगा, शिशु को। ठीक है, प्रेगनेंसी इंक्लूडेड हाइपरटेंशन, बच-, माता में बहुत ज़्यादा जो है रक्तचाप बढ़ा होना, ये भी कारण बच्चे को होता है फीटल डिस्ट्रेस का। तो ये सब फीटल डिस्ट्रेस के कारण है, बता दिए। आगे है मैटरनल डिस्ट्रेस, अब फीटल डिस्ट्रेस जान गए तो अब मैटरनल डिस्ट्रेस है। तो मैटरनल डिस्ट्रेस यानी माता से संबंधित समस्या। तो मैटरनल डिस्ट्रेस के कारण में हो सकता है लंबी प्रथम प्रसव अवस्था, मतलब जो प्रथम बार जो प्रसव है वह लंबा चला हो, ठीक है, लेबर। उच्च रक्तचाप भी मातृत्व डिस्ट्रेस का कारण है। कार्डिया कोई हृदय का रोग भी जो है मैटरनल डिस्ट्रेस का कारण है। पल्मोनरी फेफड़ा से संबंधित कोई रोग होना भी जो है मैटरनल डिस्ट्रेस का कारण होता है, ठीक है। आगे है फोर्सेप्स डिलीवरी। फोर्सेप्स डिलीवरी मतलब फोर्सेप्स डिलीवरी का कारण क्या होता है कि फोर्सेप्स डिलीवरी करना पड़ता है। तो प्रसव की दूसरी अवस्था में प्रगति न होना, दूसरी अवस्था में जो बच्चे निकलते हैं अगर वह जो है प्रोग्रेस स्टेट में नहीं है तो फोर्सेप्स डिलीवरी कारण होता है। हाइपोटोनिक यूट्रस, यूट्रस जो है हाइपोटोनिक है तो इसलिए जो है फोर्सेप्स डिलीवरी होता है। फीटल के समस्या है, भ्रूण गर्भस्थ शिशु का कोई समस्या है तो फिर जो है फोर्सेप्स डिलीवरी जो है कीर करवाया जाता है। मैटरनल फैटिग, अगर मातृत्व बहुत ज़्यादा थकान होता है तो उस कारण से जो है आपके ये फोर्सेप्स डिलीवरी कराना पड़ता है, चूँकि माता इसमें असमर्थ हो जाता है, माता जो है मैटरनल जो है असमर्थ हो जाती है थकान फैटिग होने के कारण बच्चे को जन्म देने में, तो फोर्सेप्स डिलीवरी का इस्तेमाल किया जाता है। प्रसव की लंबी अवधि, बहुत देर तक अगर प्रसव चलने वाला हो तो फिर जो है फोर्सेप्स डिलीवरी के जरिए डिलीवरी को करा लिया जाता है। तो ये सब कारण होता है फोर्सेप्स डिलीवरी का, ठीक है। आगे है पोस्टपार्टम रक्तस्राव। पोस्टपार्टम रक्तस्राव का मतलब होता है कि बच्चे के जन्म के बाद जो है रक्तस्राव होते रहना। तो ये किस कारण से होता है? तो ये तो होता है एटोनिक यूट्रस, ठीक है। प्रसव के तृतीय अवस्था का कुप्रबंध, अगर सही से थर्ड स्टेज का अगर प्रबंध नहीं किए हैं तो बहुत ज़्यादा ब्लडिंग होता है। रक्त का ना जमना, अगर ब्लड कोगुलेशन का कोई समस्या है तो ये चीज़ें होगा। चोट के कारण, कोई ट्रोमेटिक कॉज है तो चोट के कारण भी ये चीज़ें हो सकता है कि बच्चे के जन्म के बाद भी ब्लड जो है फीमेल से जाता रहे। लॉन्ग डिलीवरी, प्रसव अगर लंबा चला हो तो ये कारण बनता है। तो ये सब कारण है जो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, यह पीपीएच का कारण होता है, ठीक है। पीपीएच का कारण है ये सब मैंने आपको बता दिया, ठीक है। रक्त का न जमना, प्रसव का तृतीय अवस्था का कुप्रबंध होना, एटोनिक यूट्रस, चोट के कारण रक्त का न जमना, लंबा प्रसव, ये सब कारण होता है, ओके। अब हम लोग वहाँ पे देखिए, वो जो क्वेश्चन था ऊपर वाला वह था दस नंबर में पूछा गया था, एक क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप से था, लगा मुझे समझा दिया आपको, बाकी रियल ऑब्जेक्टिव यहाँ से शुरू हो रहा है, समझ गए। चलिए फिल इन द ब्लैंक्स पहले हम लोग देख लेते हैं। गर्भस्थ शिशु का हृदय की धड़कन कितने सप्ताह में सुनी जाती है? मतलब गर्भ में पल रहे जो बच्चे फीटल है, भ्रूण है, उसका हार्ट साउंड कब कितने समय के प्रेगनेंसी से सुन सकते हैं? तो लगभग छः सप्ताह के प्रेगनेंसी के बाद जो है सुना जा सकता है हृदय धड़कन गर्भस्थ शिशु का, ठीक है। प्रसव के बाद गर्भाशय में होने वाले ब्लीडिंग को क्या कहते हैं? ठीक है, प्रसव के बाद गर्भाशय में होने वाले ब्लीडिंग को क्या कहते हैं? लोकिया कहते हैं। लोकिया के साथ में बहुत सारे जो है चीज़ें जो है निकलता है और यही जो है आपके प्रसव के बाद निकलने वाला तरल होता है, ठीक है।
पेरू को कहा जाता है पेल्विस, ठीक है। तो पेल्विस के कितने प्रकार हैं आपको मैं पहले बता चुका हूं, एक बार और। Gynaecoid pelvis, android pelvis, anthropoid pelvis, platypelloid pelvis, ये चार जो है आपके पेल्विस का आकार होता है। सबसे अच्छा बच्चे के जन्म के लिए गाइनेक्वाइड पेल्विस होता है। एंड्रॉयड पेल्विस जो होता है यह पुरुषों के लिए होता है, ठीक है। खोपड़ी के सुचर्स, सुचर होता है जो भ्रूण जब जन्म लेता है तो उसके खोपड़ी में जो ज्वाइंट होते हैं दो हड्डियों के बीच में, उसी ज्वाइंट को सुचर्स कहते हैं, ठीक है। अब ये जो ज्वाइंट होता है एक फ्रंटल होता है, एक सेजाइटल होता है, एक लंबॉइड होता है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में आपको रखना है, फ्रंटल, सेजाइटल, लंबॉइड, ओके। आगे चलिए, हाइड्रामेनियाज के क्या प्रकार होता है? तो हाइड्रामेनियाज के जो प्रकार होता है, एक होता है एक्यूट हाइड्रामेनियाज, एक होता है क्रॉनिक हाइड्रामेनियाज, ठीक है। आगे है, कहता है पूर्व गर्भधारण के चिन्ह क्या है, मतलब कहता है कि पहले से कोई प्रेगनेंसी, प्रीवियस प्रेगनेंसी का क्या साइन होता है, कोई महिला पहले भी जो है प्रेगनेंसी हो चुकी है उसका यह क्या साइन बताता है, तो इनवोल्यूशन, सिजेरियन डिलीवरी, ये सब साइन है पूर्व प्रेगनेंसी का, पहले के प्रेगनेंसी का, ठीक है। इनवोल्यूशन, सिजेरियन, ये सब होता है, ठीक है। सातवां है थेरेपेटिक गर्भपात के क्या कारण है, कहता है उपचारात्मक गर्भपात के क्या कारण होता है, तो गुणसूत्रीय अनियमितता या हाइड्रोसिफलस। मानिए कोई ये पता चल जाता है, ये पता चल जाता है कि कोई बच्चा जो है क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी के होने वाला है जन्म के बाद, या हाइड्रोसिफलस से होने वाला है ग्रसित, तो उससे पहले ही जो है थेरेपेटिक एवर्सन करवा दिया जाता है ताकि बच्चे के जन्म लेने के बाद ज़्यादा जटिलता न हो, ठीक है। आठवां है सर्वाइकल कैप से क्या लाभ है। सर्वाइकल कैप से लाभ होता है कि सुरक्षित एवं आसान होता है और साथ में यह यूटीआई से बचाव करता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से बचाव करता है सर्वाइकल कैप जो कि लगाया जाता है, ठीक है। नौवां है ट्रायल लेबर के अनिर्देश, trial contraindication of trial labour, कहता है कि ट्रायल लेबर का कंट्रा इंडेक्शन अनिर्देश क्या होते हैं, तो कुप्रस्तुति, संकुचित श्रोणी। अगर, अगर ट्रायल लेबर, लेबर का ट्रायल कब नहीं करते हैं, तो जब प्रस्तुति सही नहीं हो, कुप्रस्तुति हो, ठीक है, संकुचित श्रोणी हो, तो इस कंडीशन में जो है आपके लेबर के लिए ट्रायल नहीं किया जाता है, ठीक है। दसवां है ट्यूबक्टोमी करने के क्या कारण होता है। आपको पता है ट्यूबक्टोमी कारण, अ, करने का कारण यह है कि परिवार नियोजन से बचने के लिए, ठीक है, ट्यूबक्टोमी किया जाता है परिवार नियोजन के लिए। एंटेरियर फोंटले कितने महीने में बंद हो जाता है, तो आपको पहले से पता है, हम बता चुके हैं कि एंटेरियर फोंटले 9 से 18 महीने में बंद हो जाते हैं, ठीक है। पोस्टेरियर तो देर से 2 महीने में ही बंद हो जाते हैं, ठीक है। बारह है दोहरा गर्भाशय क्या कहलाता है, डबल यूट्रस is called, दोहरा यूट्रस क्या कहलाता है, तो यूट्रस डिडली फाइस कहलाता है। क्या कहता है, यूट्रस डाइडल फिश कहलाता है, ठीक है, दोहरा यूट्रस, ओके। अम्बिलिकल्स की सूजन क्या कहलाता है, अम्बिलिकल्स की सूजन क्या कहते हैं, तो अम्बिलिकल के सूजन को ओम्फेलाइटिस कहते हैं। मान के किसी बच्चे में या महिला में अम्बिलिकल में अगर नाभि में किसी प्रकार के इन्फेक्शन हो जाता है तो उसे ओम्फेलाइटिस कहते हैं, ठीक है।
ओवरी से डैश हार्मोन का रिसाव होता है, तो आपको पहले से पता है कि ओवरी फीमेल में होता है, ठीक है, और फीमेल में जो होते हैं वह एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन दो हार्मोन रिलीज करता है ओवरी, ठीक है, कौन? एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, ओके। आगे चलिए, फीटल डिस्ट्रेस के क्या कारण है? अभी ऊपर पढ़े हैं कि कंट्रैक्टेड पेल्विस, ठीक है, और कुप्रस्तुति फीटल डिस्ट्रेस के कारण हो सकते हैं, ठीक है। प्रसव पूर्व रक्त स्राव जो है कितने सप्ताह पूर्व होता है? मतलब कहता है एंटीनेटल, ठीक है ना, हेमरेज, एंटीनेटल हेमरेज यानी प्रसव से पहले ही रक्तस्राव होने लगे तो यह कितने सप्ताह से पूर्व होने लगता है? तो हम कहते हैं कि प्रसव से पूर्व एंटीपार्टम हेमरेज कहते हैं। तो बीस सप्ताह, बीस सप्ताह, ठीक है, याद रखिएगा। सर्वाइकल कैप का क्या लाभ है? सुरक्षित एवं आसान होता है और यूटीआई से बचाव करता है। पेल्विक बोन के क्या भाग है? तो पेल्विक बोन के हिप बोन, सैक्रम और कॉक्सिक्स, ये तीन भाग होते हैं, हिप बोन, सैक्रम और कॉक्सिक्स, ठीक है। हिप बोन का भी अपना अलग जो है बोन है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। ओवरी द्वारा स्रावित हार्मोन कौन सा है? अभी ऊपर बताए हैं एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन। सिजेरियन सेक्शन के क्या कारण है? सिजेरियन सेक्शन मतलब बच्चे को चीरा लगा के क्यों बच्चे को जन्म दिलवाया जाता है, क्या कारण होता है? तो एक तो कारण ये हो सकता है कि पेल्विस कंट्रैक्टेड हो, संकुचित हो, ठीक है, कुप्रस्तुति हो, बच्चा का जो प्रेजेंटेशन हो, कुप्र माल प्रेजेंटेशन हो, भेजाइनल एस्ट्रेसिया हो, मतलब भेजाइना जो है बहुत ज़्यादा संकुचित हो, तो इस कारण से सिजेरियन सेक्शन करके बच्चे को जन्म दिलवा दिया जाता है, ठीक है। फीटल डिस्ट्रेस के क्या कारण होते हैं? फीटल डिस्ट्रेस के बहुत सारा कारण हो सकते हैं। फीटल डिस्ट्रेस का मतलब ही होता है कि भ्रूण से संबंधित समस्या। तो भ्रूण से संबंधित समस्या होने का जो कारण होता है वह कॉर्ड प्रोलैप्स होना भी, प्लेसेंटा एब्रप्सिया भी, मातृत्व हाइपरटेंशन भी, ठीक है, बहुत सारे फीटल डिस्ट्रेस के कारण होते हैं जिसको आप लोग को लिखना है। बाईस है, समान गर्भाशय का वजन कितना होता है? तो my dear समान गर्भाशय का वजन जो है साठ से अस्सी ग्राम होता है, इस चीज़ को ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आगे है, गर्भस्थ शिशु में शिशु के प्रथम हलचल को क्या कहते हैं? My dear कोई बच्चा गर्भ में है और प्रथम बार महिला को जो है हलचल महसूस होता है तो उसे हम लोग क्यूकनिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? क्यूकनिंग कहते हैं, ठीक है। नवजात शिशु का पहला जो पैखाना क्या कहलाता है? First stool of new born baby is called meconium. Meconium जो है आपके फर्स्ट मल को कहते हैं, ठीक है। ओवरी, अब यहाँ पे आ गया कि किसी महिला के ओवरी में, अंडाशय में अगर किसी प्रकार के इन्फ्लामेशन होता है, सूजन होता है, तो उसे उम्फ्लाइटिस कहते हैं। क्या कहते हैं? उफराइटिस कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, उफराइटिस कहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। लोकिया रूबरा का क्या कलर होता है? आपको पता है कि लोकिया जो है बच्चे के जन्म के बाद जो है निकलने वाला जो स्राव होता है वह जो है लोकिया कहलाता है, ठीक है। लोकिया रूबरा का जो रंग होता है वह रेड होता है, आर से रूबरा, आर से रेड, ठीक है, याद रखिएगा। आगे चलिए, प्लेसेंटा का समान वजन कितना होता है? तो नॉर्मल प्लेसेंटा का वेट देखा जाए तो लगभग 500 जो है आपके ग्राम के आसपास होते हैं, ठीक है।
और अगर आपसे कोई पूछे कि न्यू बॉर्न बेबी और प्लेसेंटा के बीच क्या जो है रेशियो होता है वजन का, तो प्लेसेंटा का अगर वजन एक रेशियो का होगा तो इससे छः गुना जो है वजन होता है न्यू बॉर्न बेबी का, ठीक है, इसको याद रखिएगा। प्लेसेंटा अगर इतना वजन है तो न्यू बॉर्न बेबी का छः गुना ये जो है वजन होता है, ठीक है, याद रखिएगा। डिम्ब नली में निषेचन होने को क्या कहते हैं? तो डिम्ब नली में निषेचन यानी fertilization in the fallopian tube, इसे जाइगोट कहते हैं। जाइगोट का मतलब ही होता है कि डिम्ब नली में निषेचन होना। ओके, आगे है जब लिक्विड एमनाई समान से, लिक्विड एमनाई जिसे हम लोग क्या कहते हैं, एमनियोटिक फ्लूइड कहते हैं, एमनियोटिक द्रव कहते हैं, उसी को लिक्विड, लिक्विड एमनाई भी कहते हैं। तो अगर लिक्विड एमनाई अगर समान से कम हो जाता है तो इसे ओलिगोहाइड्रामेनियाज कहते हैं। क्या कहते हैं? ओलिगोहाइड्रामेनियोज कहते हैं। आपको पता होगा कि यूरिन का कम होना भी जो है, ओलिगुरिया होता है, उसी प्रकार से एमनियोटिक द्रव का समान से कम होना भी एलिगोहाइड्रामेनियाज कहलाता है, ठीक है। अचानक भ्रूण निष्कासित होने को क्या कहते हैं? अचानक से किसी कारण से भ्रूण जो है आपका एक्सपेल्ड कर जाता है, सडन निकल जाता है बाहर, तो उसे मिसकैरिज कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। आगे है इकतीस है, हार्मोन स्तर से दूध निकालने के लिए जिम्मेदार है। कौन सा हार्मोन जो है स्तन से दूध निकालने के लिए जो है जिम्मेदार है? प्रोलैक्टिन हार्मोन, ठीक है। ऑक्सीटोसिन भी जो है आपके स्तन में दूध को क्या करता है, निकालता है, बात ध्यान में रखिएगा। गर्भावस्था के 28 सप्ताह बाद एवं प्रसव से पूर्व योनि से होने वाले रक्तस्राव को क्या कहते हैं? देखिए, कोई महिला प्रेग्नेंट है, ठीक है, उसका 28 सप्ताह के प्रेगनेंसी हो रखी है, ये 28 सप्ताह के प्रेगनेंसी के बाद और जब तक बच्चा नहीं लिया है, मतलब लेबर से पहले, मानिए अगर लेबर का समय 40 सप्ताह है और 28 सप्ताह प्रेगनेंसी का हो चुका है किसी महिला का, तो इसके बाद और इसके पहले अगर जो है रक्तस्राव अगर योनि से होता है तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग कहते हैं एंटीपार्टम ब्लीडिंग। एंटीपार्टम ब्लीडिंग का मतलब होता है प्रसव पूर्व रक्तस्राव, ठीक है। तो आप लोग समझ गए कि प्रसव पूर्व रक्तस्राव कब होता है, 28 सप्ताह के बाद और बच्चे के जन्म लेने से पहले, यानी प्रसव से पहले का जो समय होता है, इस बीच की अवधि को एंटीपार्टम ब्लीडिंग कहते हैं, अगर ब्लीडिंग होता है तो, ठीक है। आगे है, कहता है वर्टेक्स प्रेजेंटेशन में जब ऑक्सीपिटो ब्रेग्मेटिक का डायमीटर कितना होता है? My dear, sub occipito bregmatic vertex में जो प्रस्तुति का जो डायमीटर होता है वह जो है साढ़े नौ सेंटीमीटर होता है, ठीक है, याद रखिएगा। ऑक्सीपिटो ब्रेग्मेटिक यह जो है फीटल के जो कपाल होता है उसके सबसे पहले तो मस्तिष्क से ही बाहर आता है बच्चे के जन्म में, तो उसी मस्तिष्क से ही रिलेटेड डायमीटर होता है ऑक्सीपिटो ब्रेग्मेटिक, जो आपके वर्टेक्स प्रेजेंटेशन में साढ़े नौ सेंटीमीटर होता है। ओके, एंड्रॉयड पेल्विस शब्द का प्रयोग पेल्विस के लिए है, तो यह एंड्रॉयड पेल्विस अभी ऊपर बताए हैं पुरुषों के लिए है, ठीक है, पुरुषों में ज़्यादातर पाया जाता है पेल्विस। मनोलियासिस का संक्रमण का कारण क्या है? आपको पहले पता है, मनोलियासिस को हम लोग क्या कहते हैं? मनोलियासिस को हम लोग जो है मुंह में जो बच्चा का मुखपाक हो जाता है ना, तो उसी को मनोलियासिस भी कहते हैं। Moniliasis cause by Candida albicans, आप लोग चाइल्ड हेल्थ में सेकेंड ईयर में पढ़े भी होंगे। यूरिनरी ब्लेडर का भ्रंश जो अंदरूनी योनि के दीवार के साथ होता है, कहता है कि यूरिनरी ब्लेडर यानी मूत्राशय का प्रोलैप्स हो जाता है योनि के अंदरूनी दीवार के साथ, उसे क्या कहते हैं? तो उसे सिस्टोसील कहते हैं। अगर मूत्राशय का दीवार और योनि का दीवार में अगर प्रोलैप्स हो जाता है तो उसे सिस्टोसील कहते हैं। ओके, आगे है, कहता है पेट के स्पर्श परीक्षण में गर्भाशय के पीड़ाहीन संकुचन को महसूस करना क्या कहलाता है? कहता है पेट के अगर आप स्पर्श करके परीक्षण किया जाता है तो गर्भाशय में अगर पीड़ाहीन संकुचन होता है, मतलब विदाउट जो है पेन के कंट्रैक्शन होता है, तो उससे हम लोग ब्रेक्स हिक्स संकुचन कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्रेक्सटन हिक्स कंट्रैक्शन कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, बिना पेन रहित। ओके, अब आता है निम्नलिखित का महत्व लिखिए। अब हमारे पास कुछ और ऑब्जेक्टिव है, देख लीजिए। गर्भ अवस्था में खून की जांच, गर्भ अवस्था में खून की जांच करने का क्या महत्व है? तो गर्भ अवस्था में संक्रमण व अन्य रोगों का पता लगाने के लिए, जैसे anaemia, rubella, HIV, syphilis, इन सब के अगर पता लगाना है तो ब्लड जांच ही तो किया जाता है, तो ब्लड जांच का महत्व बहुत होता है, ठीक है। गर्भवती महिला का वजन लेने का क्या महत्व है, तो क्यों वजन लिया जाता है? तो वजन लेने से महिला के वजन का जांच करने से पता चलता है कि गर्भ अवस्था में शरीर का वजन सही कंडीशन में है या नहीं है, ठीक है, बढ़ा हुआ है या कम है। रक्तचाप मापने के क्या महत्व है? तो टेकिंग ए ब्लड प्रेशर, उच्च रक्तचाप का पता लगाना ताकि गर्भवती महिला व गर्भस्थ शिशु को किसी भी प्रकार के जटिलता से बचाया जा सके। तो जो महिला अगर प्रेगनेंसी है, प्रेग्नेंट है, उसको जो है ब्लड प्रेशर मापना चाहिए और मापा जाता है ताकि अगर उच्च रक्तचाप का पता लग जाए मापने से तो गर्भवती महिला और उसके भ्रूण में भ्रूण जो है उसको बचाया जा सके अन्य जटिलता से। ओके, पैरों की जांच करना, examine the lower limbs. Lower limbs को क्यों जांचा जाता है? तो शरीर में द्रव की अधिक मात्रा व गर्भाशय पर दबाव से पैरों में सूजन हो जाती है। समय समय पर इसकी जांच जरूरी है ताकि किसी भी प्रकार के जटिलता से बचा जा सके। पैरों की जांच इसलिए किया जाता है क्योंकि सूजन जो है किसी महिला में स्पष्ट रूप से पैरों में पहले देखने को मिलता है। अगर पैरों में सूजन होगा, उसका अगर प्रबंध नहीं किया जाएगा तो वह जो है प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इसीलिए जो है पैरों के सूजन, पैरों को जांचा जाता है कि सूजन है या नहीं है, जिससे शरीर में अत्यधिक द्रव और गर्भाशय पर दबाव न पड़े, इसके लिए जांच किया जाता है, क्योंकि शरीर में तरल बढ़ने से ही सूजन बढ़ता है, ठीक है ना।
मूत्र का स्वच्छ नमूना प्राप्त करना, तो मूत्र का स्वच्छ नमूना इसीलिए प्राप्त किया जाता है, मूत्र मार्ग में यूटीआई, प्रोटीन, शुगर, बैक्टीरिया आदि की जांच के लिए मूत्र का नमूना प्राप्त किया जाता है। तो मूत्र का स्वच्छ नमूना इसीलिए लिया जाता है, इसका महत्व ये है कि इससे जो है हम यूटीआई का पता कर सकते हैं, प्रोटीन आ रहा है, शुगर आ रहा है, बैक्टीरिया कोई है, इन सब के जांच से पता कर सकते हैं, ये महत्व है, ठीक है। अब हो गया यहाँ पे समाप्त। अब हम लोग चलते हैं फुल फॉर्म की तरफ, ठीक है। फुल फॉर्म भी अच्छा पूछता है, देख लेते हैं। फुल फॉर्म में है आपके सामने A M T S L. A M T S L का मतलब होता है active management of third stage of labour. A A for active, M for management of, T for third, S for stage of, L for labour. Active management of third stage of labour, M A M T S L, okay. E D D का full form estimated date of delivery, ये तो पहले से पता है, estimated date of delivery. B O H का फुल फॉर्म होता है bad obstructive history, bad bad obstructive history यानी जो है खराब जो है प्रस्तुति इतिहास, ठीक है। B O H bad obstructive history, okay. L T T का होता है लेप्रोस्कोपी ट्यूबक्टोमी, एल टी टी होता है लेप्रोस्कोपी ट्यूबेक्टोमी, ठीक है, T T tubectomy, L for laparoscopy, okay. IUCD होता है, पहले से पता है, intra uterine contraceptive device, IUCD intra uterine contraceptive device, ये चीज हो गया। आगे है P R O M, prolong rupture of membrane, prolong rupture of membrane, P for prolong, R for rupture, O for of, M for membrane, P ROM, okay. AIDS का फुल फॉर्म आप लोगों को पता है, acquired immuno deficiency syndrome, acquired immuno deficiency syndrome पहले से पता है। S T D sexual transmitted disease होता है, ठीक है, ये भी आपको पता है। आई वी एफ होता है in vitro fertilisation, I V F जो देखते होइएगा आजकल काफ़ी प्रचलित होता है बच्चा पैदा करने के लिए, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन होता है, ओके। एल एम पी होता है last menstruation period, L M P होता है लास्ट मेंस्ट्रुएशन पीरियड, ठीक है, ये चीज़ें याद रखिएगा। फिर से पूर्ण रूप हमें लिखना है। डी यू बी क्या होता है, D for dysfunctional, U for uterine, B for bleeding, dysfunctional uterine bleeding D U B होता है, okay. A P H antepartum haemorrhage होता है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे है B O H bad obstructive history, अभी बताएं। एफ एच एस होता है fetal heart sound, F H S fetal heart sound, okay. C P D होता है सेफलोपेल्विक डिस्पोर्शन, ठीक है, सेफलोपेल्विक डिस्प्रोपोर्शन, सीपीडी होता है सेफलोपेल्विक डिप्रोपोर्शन, ओके। आईयूसीडी होता है इंट्रा यूटेरिन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस, पहले से पता है आपको। जोड़ी बनाना है, अब मैचिंग करना है, तो मैचिंग भी पूछा गया, ये सब पूछा गया ही बता रहा है, फालतू के नहीं, ठीक है। मैचिंग में है कि देखिए कहता है ऑब्स्ट्रक्टिकल इमरजेंसी, प्रस्तुति आपात स्थिति, तो कोड प्रोलैप्स जो है आपका एक जो है आपात स्थिति होता है प्रस्तुति का, ऑब्स्ट्रक्टिकल इमरजेंसी होता है जहाँ पे कोड प्रोलैप्स हो जाता है, ठीक है।
ट्रू पेल्विस किस टाइप का होता है? तो श्रोणी का ऊपरी किनारा या आंतरिक द्वार, पेल्विक ब्रीम या इनलेट जो है ट्रू पेल्विस होता है, ठीक है, ये चीज़ों को ध्यान में रखना है। संभावित चिन्ह, प्रोबेबल साइन, तो जैकमेयर चिन्ह जो होता है वह संभावित चिन्ह होता है प्रेगनेंसी का। पश्च पीयूष ग्रंथि, पोस्टेरियर प्यूट्रिड ग्लैंड, यह ऑक्सीटॉक्सिन को सिक्रेशन करता है, यानी प्यूट्रिड ग्लैंड का जो पीछे वाला भाग होता है यह ऑक्सीटॉक्सिन को स्रावन करता है। भैस्कोटॉमी परिवार नियोजन की अस्थायी विधि है, आपको पता होना चाहिए, पुरुषों में होता है। A M T P, M T P act 1971 में पारित किया गया, समझ गए, पता होना चाहिए। आगे है प्रसव के बाद अत्यधिक खून बहना, तो प्रसव के बाद अत्यधिक खून कब बहता है? पीपीएच में बहता है, पोस्टपार्टम हेमरेज में, ठीक है, याद रखिएगा। आगे है गर्भाशय का वजन कितना होता है? 60 से 80 होता है, तो इस साइड 60 दिया था तो 60 ही राइट होगा। एनीमिया के उपचार हम लोग फॉलिक एसिड से कर सकते हैं, तो इसीलिए सही है। अंतरा क्या है? तो अंतरा एक प्रकार का गर्भ निरोधक है, कंट्रासेप्टिव है, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये हो गया आपका। फिर से पूर्ण रूप है, आप लोग अभी ऊपर देखे हैं। डीयूबी का फुल फॉर्म क्या होगा? Dysfunctional uterine bleeding, DUB. MMR maternal mortality rate या मिल्स मिजल्स मम्स रुबेला होता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। आगे है पीवी, पीवी मतलब होता है पर भैजीना, ठीक है, पर भैजीना होता है। फर्स्ट रेफरल यूनिट होता है F R U, F R U first referral unit होता है F R U. A M T S L अभी पढ़ाए हैं, active management of third stage of labour, okay. आगे चलते हैं। आगे है सीपीडी, सेफेलोपेल्विक डिस्प्रोपोर्शन। आशा होता है एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट। आशा क्या होता है? Accredited social health activist, ASHA, ठीक है। L B W low birth weight baby, ठीक है, L B W low birth weight होता है। L C L S C S क्या होता है? L S C S, L S होता है लोअर सेगमेंट, सी एस होता है caesarean section, lower segment caesarean section L S C S होता है। ए पी एच होता है एंटीपार्टम हेमरेज होता है, ठीक है, एंटीपार्टम हेमरेज। फिर से पूरा नाम लिखना है। ए सी टी एच क्या होता है? तो ए सी टी एच होता है adrenocorticotrophin hormone, adrenocorticotrophin hormone, A C T H adrenocorticotrophin hormone, A C T H, okay. A F A F P, A for amniotic, F for fluid, ठीक है, A for alpha, A for feto, P for protein, amniotic fluid alpha feto protein, ठीक है। A F amniotic fluid, A F alpha feto, P for protein, ठीक है, याद रखिएगा, okay. A G A, A G A होता है appropriate for gestational age, A G A होता है अप्रोप्रिएट फॉर जेस्टेशनल एज, ठीक है, याद रखिएगा। आगे है R B O W, R for rupture, O for of, ठीक है, B for bag, of for water, rupture of bag of water, ठीक है, R B O W rupture of bag of water, ठीक है, याद रखिएगा।
A R O M artificial rupture of membrane, artificial rupture of membranes, ठीक है, ए आर ओ एम याद रखिएगा। B O W bag of water, B O W bag of water, ठीक है। B P D biparietal diameter, biparietal diameter, B P D biparietal diameter, biparietal diameter. B S C breast self examination, B S C breast self examination. C H F congestive heart failure, C for congestive, H for heart, F for failure, ये तो सेकेंड ईयर में भी है। डीवीटी होता है deep venous thrombosis, D for deep, V for venous, T for thrombosis, deep venous thrombosis. Okay, आगे चलते हैं। ए एम टी एस एल पढ़ा चुके हैं आप लोग, रिपीट कीजिए। P R O M, P ROM prolong rupture of membrane, ठीक है, प्रोलॉन्ग अगर यहाँ पर रहता A ROM artificial rupture of membrane होता, ठीक है, याद रखिएगा। अब हमको यहाँ पे सही गलत बताना है, सही गलत मीन्स सही गलत, ट्रू फॉल्स। एंटेरियर फॉन्टले 18 महीने में बंद होते हैं, बिल्कुल होते हैं, ऊपर आप लोग देखे हैं। कैल्शियम हड्डी और दांतों के लिए आवश्यक है, बिल्कुल आवश्यक है, ठीक है, याद रखिएगा। मासिक धर्म बंद होना गर्भ अवस्था का सकारात्मक चिन्ह है, गलत, क्योंकि मासिक धर्म ऐसे भी बंद हो जाता है, किसी समस्या से भी जो है मासिक धर्म बंद हो जाता है, तो मासिक धर्म बंद हो जाएगा तो ये मत समझ लेंगे कि हाँ जो है गर्भ अवस्था आ गया, ये किसी लड़की में भी हो सकता है, समझ गए। गर्भ अवस्था समय में रक्तस्राव होने पर योनि का परीक्षण नहीं किया जाता है। गर्भ अवस्था समय में रक्तस्राव होने पर योनि का परीक्षण नहीं किया जाता है, तो गर्भ अवस्था होने पर जो है आपके रक्तस्राव होना लाजमी बातें होता है, ठीक है ना। तो ये vaginal examination is contraindication in antepartum haemorrhage, बिल्कुल, यानी प्रसव से पहले अगर रक्तस्राव होता है तो ऐसा नहीं है कि योनि का जांच करने लगेंगे, ये नॉर्मल सी बात है। एक साल के उम्र के बच्चे को शिशु कहते हैं, सही बात है, इन्फेंट कहते हैं एक साल से कम के बच्चे को। सूडोसाइसिस झूठी गर्भ अवस्था है, कहता है सूडोसाइसिस is false pregnancy, सही बात है, सूडोसाइसिस फॉल्स प्रेगनेंसी। गर्भवती माता को 800 किलो कैलोरी की आवश्यकता होती है, गलत चीज़ है, ठीक है। गर्भवती महिला को ऐसा नहीं है कि 800 किलो कैलोरी की आवश्यकता होता है, गलत चीज़ है, ठीक है। जन्म का वजन 8 माह में डबल हो जाता है, ये भी गलत है। कितना में डबल हो जाता है आप लोग कमेंट कीजिए, पहले पढ़ा चुके हैं, ठीक है। ओवरी के सूजन को सल्फेंजाइटिस कहते हैं। ओवरी के जो सूजन होता है क्या उसे सल्फेंजाइटिस कहते हैं? गलत। सल्फेंजाइटिस किसको कहते हैं कमेंट कीजिए, पढ़ा चुके हैं। नए जन्मे शिशु का वजन अढ़ाई किलो होता है, तो बिल्कुल सही है। नए जन्म जो बच्चा है उसका वजन जो है अढ़ाई किलो हो या थोड़ा ज़्यादा हो थोड़ा कम हो, इतना के आसपास रहता है, सही है। अब फिर से पूर्ण रूप बताना है। E D D estimated date of delivery पढ़ा चुके हैं। I V F in vitro fertilization पढ़ा चुके हैं। V V F, V V F होता है vesico vaginal fistula, V V F vesico vaginal fistula, V for vesico, V for vaginal, F for fistula, ठीक है। आई you C D पढ़ा चुके हैं, ए आर एम पढ़ा चुके हैं, आर्टिफिशियल रैप्चर ऑफ मेम्ब्रेन, ठीक है, A R M artificial rupture of the membrane, या इसी को ए रोम भी पूछ दे तो वही होगा, ठीक है।
आगे चलते हैं, एड्स बता ही दिए हैं, A M T S L भी बता ही दिए हैं। तो इस प्रकार से my dear हमारा प्रश्न होता है समाप्त। लगभग मैंने आपको 100 प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट करा दिया, 100 के आसपास। आप लोग जो है इसको पढ़िएगा, एग्जाम में यहाँ से जो है 8 से 10 नंबर आपका आने का बहुत ज़्यादा संभावना है। ठीक है, हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, धन्यवाद, टेक केयर।